वर्तमान में केंद्र सरकार स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर लागत का 50 फीसदी मुनाफा जोड़कर MSP जरूर तय कर रही है, लेकिन उसका लागत तय करने का आधार ए टू जोड़ एफ एल फॉर्मूला है, जबकि किसान संगठन लंबे समय से सी दो लागत की मांग कर रहे हैं, जिसकी सिफारिश स्वामीनाथन ने की थी। दोनों लागत में काफी अंतर है। पढ़िए चौदह फसलों का लेखा जोखा। किसानों की स्थिति सुधारने के लिए केंद्र सरकार ने 18 नवंबर 2004 को एक राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया था, जिसके अध्यक्ष मशहूर कृषि विज्ञानी एम एस स्वामीनाथन थे। इसलिए यह स्वामीनाथन कमीशन के नाम से लोकप्रिय हो गया। इस आयोग ने 4 अक्टूबर 2006 अपनी रिपोर्ट तत्कालीन सरकार को सौंप दी थी, लेकिन अब तक इस आयोग की रिपोर्ट पूरी तरह से लागू नहीं हो सकी है। तत्कालीन कांग्रेस सरकार इसे दबाकर बैठी रही। उसके बाद बीजेपी सरकार ने इसे काफी हद तक लागू किया। हालांकि जिस फॉर्मूले पर यह आयोग किसानों को MSP देने की बात करता है, उस पर MSP नहीं दिया। किसान जिन बारह मांगों को लेकर तेरह फरवरी से आंदोलन कर रहे हैं, उनमें से एक मांग सी दो लागत पर MSP देने की भी है, जिसकी सिफारिश एम एस स्वामीनाथन की अध्यक्षता वाले आयोग ने की थी, जिन्हें मरणोपरांत भारत रत्न देने का ऐलान किया गया है। वर्तमान में केंद्र सरकार स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर लागत का 50 फीसदी मुनाफा जोड़कर MSP जरूर तय कर रही है, लेकिन उसका लागत तय करने का आधार ए टू जोड़ एफ एल फॉर्मूला है, जबकि किसान संगठन लंबे समय से सी दो लागत की मांग कर रहे हैं, जिसकी सिफारिश स्वामीनाथन ने की थी। दोनों लागत में काफी अंतर है। अगर सी दो लागत के आधार पर 50 फीसदी रिटर्न जोड़कर MSP तय हो तो किसानों के हाथ में ज्यादा पैसा आएगा। इसीलिए किसान इसकी मांग को लेकर सड़क पर उतरे हुए हैं। लागत तय करने वाले तीन फॉर्मूले। अगर किसानों को सी दो लागत के आधार पर MSP मिलने लगे तो फिर किसानों को कितना अधिक पैसा मिलेगा, इसे लेकर हमने चौदह प्रमुख फसलों का लेखा जोखा दिया है। इससे पहले हम ये समझते हैं कि लागत तय करने के तीन फॉर्मूले कौन कौन से हैं और क्यों सी दो लागत ही किसानों को स्वीकार है। ए दो लागत, इस लागत में नकदी खर्च शामिल होता है, जैसे बीज, खाद, कीटनाशक, मजदूरी, ईंधन और सिंचाई पर लगने वाला पैसा। ए दो जोड़ एफ एल लागत, ए दो जोड़ एफ एल का मतलब actual paid out cost plus imputed value of family labour है, यानी वास्तव में खर्च की गई लागत जोड़ पारिवारिक श्रम का अनुमानित मूल्य। सी दो समग्र लागत, इसमें वास्तविक खर्चों के अलावा स्वामित्व वाली भूमि और पूंजी के अनुमानित किराए और ब्याज को भी शामिल किया जाता है। रिपोर्ट क्यों लागू नहीं कर पाई कांग्रेस? किसान संगठन खेती की संपूर्ण लागत यानी सी टू जोड़ पाँच शून्य फीसदी पर आधारित फसलों का MSP देने की मांग कर रहे हैं।
संयोग से अब किसान आंदोलन को हवा दे रही कांग्रेस अपने शासन में इसे लागू करने के लिए राजी नहीं थी, जबकि उसी के शासन में इस आयोग का गठन किया गया था और उसी के शासनकाल में इसकी रिपोर्ट सौंपी गई थी। तब बीजेपी किसानों से वादा कर रही थी कि सत्ता में आने पर वो इस आयोग की सिफारिशों को लागू करेगी। बीजेपी सत्ता में आई तो इसकी अधिकांश सिफारिशों को लागू किया गया, लेकिन दाम के मुद्दे पर उसने भी कदम आगे नहीं बढ़ाए। यानी इस आयोग की रिपोर्ट के हिसाब से देश में कभी भी फसलों का दाम तय नहीं किया गया। हालांकि कृषि लागत एवं मूल्य आयोग CACP ने अपनी रिपोर्ट में टू जोड़ एफ एल लागत के साथ साथ सी दो लागत का भी जिक्र किया हुआ है। स्वामीनाथन फॉर्मूले से किसानों को कितना फायदा, सी दो और ए दो जोड़ एफ एल में कितना अंतर। जिस आधार पर स्वामीनाथन कमीशन msp देने की वकालत करता है उसके आधार पर अगर सरकार धान की msp घोषित करे तो यह इस समय सरकारी दाम दो हज़ार आठ सौ छियासठ दशमलव पाँच रुपये प्रति क्विंटल होगा, जबकि अभी सरकार दो हज़ार एक सौ तिरासी रुपये दे रही है। यानी किसानों को प्रति क्विंटल छह सौ तिरासी दशमलव पाँच रुपये ज़्यादा मिलेंगे। इसी तरह अरहर पर सरकार सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल का msp दे रही है, लेकिन अगर सी दो लागत पर पचास फीसदी रिटर्न जोड़कर इसका प्रोजेक्शन हो तो msp आठ हज़ार नौ सौ नवासी दशमलव पाँच रुपये प्रति क्विंटल हो जाएगी, यानी किसानों को प्रति क्विंटल एक हज़ार नौ सौ नवासी दशमलव पाँच रुपये अधिक मिलेंगे। वर्तमान में सोयाबीन का msp चार हज़ार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल है, लेकिन अगर सी दो लागत पर इसकी msp तय हो तो ये बढ़कर छह हज़ार अट्ठाईस दशमलव पाँच रुपये प्रति क्विंटल हो जाएगा, यानी किसानों को प्रति क्विंटल एक हज़ार चार सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच रुपये अधिक दाम मिलेगा। इस समय सरकार कॉटन का msp छह हज़ार छह सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल दे रही है, लेकिन अगर सी दो लागत के आधार पर इसे तय किया जाए तो दाम आठ हज़ार छह सौ उन्यासी रुपये प्रति क्विंटल हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि किसानों के हाथ में दो हज़ार उनसठ रुपये प्रति क्विंटल अधिक आएंगे। मूल भावना के साथ लागू नहीं की गई रिपोर्ट। बीजेपी दावा करती है कि उसने स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट लागू कर दी है, लेकिन राष्ट्रीय किसान आयोग के पहले अध्यक्ष रह चुके सोमपाल शास्त्री इस दावे से सहमत नहीं हैं। शास्त्री वाजपेयी सरकार में कृषि मंत्री भी रह चुके हैं। उनका कहना है कि कमीशन की रिपोर्ट उसकी मूल भावना के साथ लागू नहीं की गई है। आयोग कहता है कि किसानों को सी दो फॉर्मूले पर डेढ़ गुना दाम मिलना चाहिए, जबकि सरकारें दो जोड़ एफ एल फॉर्मूले के आधार पर msp दे रही है। सही फॉर्मूले से msp मिले तो किसानों की आय बढ़ेगी। कटघरे में कांग्रेस। कृषि सुधार के लिए मोदी सरकार की ओर से गठित कमेटी के सदस्य विनोद आनंद का कहना है कि एम एस स्वामीनाथन कृषि अर्थशास्त्री नहीं थे, बल्कि वो दुनिया के जाने माने जेनेटिक इंजीनियर थे।
देश में हरित क्रांति लाने में उनका महत्वपूर्ण योगदान है। लेकिन जहां तक राष्ट्रीय किसान आयोग का सवाल है तो यह आयोग सोमपाल शास्त्री की अध्यक्षता में वाजपेयी सरकार में बना था। लेकिन कांग्रेस की सरकार आने के बाद इसके चेयरमैन एम एस स्वामीनाथन को बना दिया गया। स्वामीनाथन फॉर्मूला बेहद पेचीदा है। विकसित भारत की वर्तमान संकल्पना में ये पूरी तरह से अनफिट है। आनंद का कहना है कि अगर आज कांग्रेस और राहुल गांधी किसान आंदोलन को हवा दे रहे हैं तो वो बताएं कि 2006 में रिपोर्ट आने के बाद उनकी पार्टी की सरकार ने इसे क्यों लागू नहीं किया, जबकि तब तो जाने माने अर्थशास्त्री डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे। किसानों को यह सवाल कांग्रेस और उसका सहयोग कर रही दूसरी पार्टियों से जरूर पूछना चाहिए।